सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और इस बेल आइकन के उपर क्लिक कीजिए हमारे लिटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए गोल गप्पे बेचने के लिए रोज पहनता है सुट बुट्टाई वजाए जान दिल खुश हो जाएगा नमस्कार दोस्तों स्वागत अब सभी का हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों कहते हैं कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता है वैसे भी सफलता कि उचैवों को छूने के लिए सिडियों पर पहला कदम नीचे से ही सुरू होता है और यहीं वज़ा है कि आज कल कई पढ़े लिखे युवा भी सड़क पर ठेला लगाने में संकुछ नहीं कर रहे हैं बलकि वे इसमें और भी नए प्रियोग कर अपने बिजनेस को दूसरों से अलग बना रहे हैं अब दिल्ली की सड़क पर सुट बूट और टाई पहन गोल गप्पे बिचने वाले इस सक सको ही ले लिजिए गोल गप्पे चाट आलू टिक की दही भला ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनकी नाम सुनते हैं मूँ हमें पानी आ जाता है और यहीं वज़ा है कि आपको इनकी दुकाने या ठेले भारत के हर सहरगाओं और गली महले में मिल जाएंगे आम तर पर स्ट्रीट फूट को लेकर लोगों की सोच होती है कि ये गंदा लोवर क्लास और चीफ होगा लेकिन दिल्ली में एक चार्ट की दुकान ऐसी भी है जिसने लोगों की यह सोच ही बदल दी है यहां 22 साल का एक लड़का स्ट्रीट फूट को भी रायल फिल देने की कोशिस कर रहा है जब हम किसी बड़े रेस्टराओं में जाते हैं तो वहां हमें खाना सर्व करने वाले वेटर और से इस्टेंडर्ड अड्रेस में दिखाई देते हैं उन्हें इस अवतार में देख ग्राहक को भी अच्छा फिल होता है बस इसी आइडिया को लेकर इस लड़के ने स्ट्रीट फूड में डाल दिया वह रोज सूट बूट और टाइप पहन अपना चार्ट कर ठिला खोलता है और लोगों को स्वादिष्ट पक्वान परुषता है लड़का पंजाब कर रहने वाला है वह पढ़ा लिखा है इसके पहले कई अच्छे फूड आउटलेट में काम भी कर चुका है लेकिन कुरोना काल में हर किसी की जग पर खत्र मन रहा था ऐसे में लड़के ने अपनी मेहनत लगन हुनर और कुछ सेविंग्स से एक अलग जिच करने की सूची आज उसका ठेला फेमास हो गया है जो यहाँ एक बार आता है वह बार बार आता है सूट बुट वाले इस अनोखे ठेले वाले लड़के की स्टोरी यूटूबर और फूट बलोकर हैरी उपल ने अपने यूटूब चैनल पर सेयर की है लोगों को लड़के की ये कहानी बड़ी पसंद आ रही है लड़का इस मुकाम तक कैसे पहुचा और वह सूट बुट पहन ये काम क्यों कर रहा है इसकी अधिक जनकारी के लिए आप पूरा वीडियो देख सकते हैं